गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल एग्जाम हट पे। जैसे कि कल हमने सोशल साइंस की सीरीज शुरू की थी और CBSE के लिए हमने टर्म टू के जो है लेसन्स उठाए हैं और एचबीएससी में तो कंप्लीट सिलेबस आना ही आना है, तो इसके ठीक बाद हमारे जो टर्म वन के सिलेबस है वो भी जो है विद इन फिफ्टीन डेज जो है वो शुरू हो जाएंगे। तो चलिए आज हम लोग Economics का आपका जो फर्स्ट लेसन है इस सेमेस्टर का वो कर रहे हैं, Money and Credit. उससे पहले एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा, money should be to fulfil your needs, it must not be to fulfil your greeds. जी हाँ, पैसा, Money and Credit जो आज का हमारा चैप्टर है, इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि जो है मनी है उसकी फंक्शनिंग क्या है, क्रेडिट क्या है, बैंकिंग क्या है, क्रेडिट के सोर्सेज क्या है। तो चलिए अपनी कॉपी किताब उठा के जल्दी से मेरे साथ बैठ जाइए, क्योंकि इस चैप्टर की जो बातें आप लोग सुनेंगे वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि इन्हीं पे आप लोग क्या कर सकते हो, इजीली क्वेश्चन बना सकते हो अगर आपको कंसेप्ट जो है इजीली कवर है। So money and credit class ten आज हम लोग शुरू कर रहे हैं। चलिए, Money and Credit, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मनी क्या है और क्रेडिट क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे आप लोग मनी की डेफिनेशन दीजिए तो आप लोग क्या डेफिनेशन देना चाहेंगे? ठीक है, बच्चे कहेंगे कि सर पैसा, चेक हो गया, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये। But money is something that which is used for exchange, जो चीज एक्सचेंज के लिए इस्तेमाल की जाती है। मींस आपको कुछ भी चाहिए उसके बदले में पैसा देके आपने क्या एक्सचेंज किया, वो चीज क्या कहलाती है, मनी कहलाती है। इसकी डिटेल डेफिनेशन है Money Credit की जो हम लोग आगे करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं करेंसी से। What is currency? आप लोगों को अगर मैं पूछूं कि हमारे भारत की करेंसी क्या है तो आप कहेंगे सर रुपीस है। अमेरिका की कहूंगा तो आप कहोगे यूएस डॉलर है। तो इस तरीके से हर कंट्री जो है उसकी अपनी अपनी क्या होती है, करेंसी होती है। चलो, so modern form of currency, अगर हम लोग आज की करेंसी की बात करें तो आज की करेंसी में जो है क्या क्या यूज करेंगे हम लोग, पेपर नोट्स। जी हाँ, आप लोग देखते हैं कि जो पेपर के नोट्स हैं आपके पापा के पास हैं, आपको जेब खर्ची के मिलते हैं, वो पेपर नोट्स हो गए, कॉइन्स हो गए। The currency is without its own use, बस ये खास रखना, पैसे का अपना कोई यूज नहीं है। मींस आप पैसे जो है वो सिर्फ एक कागज है, बस उसकी वैल्यू कब बनती है जब आप क्या उसी के साथ क्या करते हैं, कुछ भी एक्सचेंज करते हैं। सो इन हमारे भारत में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, भारत का जो रिजर्व बैंक इंडिया है, RBI the father of bank जिसे कहते हैं, वो क्या करता है, करेंसी नोट्स इशू करता है। किसके बिहाफ पे? सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे। तो ये आपका पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज करेंसी। तो इसको ध्यान से लिख लीजिएगा, नोट इसको देखो, सिंपल, बड़ी सिंपल सी लैंग्वेज में जो है इसको तैयार किया गया, आपकी NCERT बुक्स के अकॉर्डिंग है ये। सो, हमारे भारत में रुपीस जो है वो वाइडली एक्सेप्ट किया जाता है as a medium of exchange. Means आपको कुछ भी खरीदना है, पेन खरीदना है, किताब खरीदनी है, फ्रिज खरीदनी है, दहेज का सामान खरीदना है, कुछ भी खरीदना है, तो एज एक्सचेंज आप क्या इस्तेमाल करेंगे, मनी का इस्तेमाल करेंगे। और it is accepted as a medium of exchange because the currency is authorised by the government of the country. क्योंकि हमारे देश की जो सरकार है, हमारे देश की सरकार ने इस करेंसी को अथोराइज किया है, इसलिए कोई भी आपको रिफ्यूज नहीं कर सकता exchange in exchange of money, कि पैसा देके आप कुछ भी एक्सचेंज करेंगे तो कोई भी आपको मना नहीं करेगा, वो देगा देगा। So no other individual organisation is allowed to issue currency, और इसके अलावा करेंसी कोई इशू नहीं कर सकता। हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, हमारे भारत की सरकार जो है उसी के पास राइट है कि वो क्या कर सकती है, करेंसी को इशू कर सकती है। सो I think कि ये जो वर्ड है करेंसी किसे कहते हैं वो आपको समझ में आ गया होगा। सिंपल भाषा में बताऊं, हर चीज जो as a medium of exchange इस्तेमाल की जाती है, जो गवर्नमेंट ऑथोराइज करती है, वो क्या कहलाती है, आपकी करेंसी कहलाती है। सो, अलग अलग कंट्रीज की जो करेंसी है, एक नंबर के क्वेश्चन अगर बनता है तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को क्या कर रखा है, लिख के दे दिया है। जैसे हम बात करें यूएस की जो है करेंसी वो है डॉलर। यूएस की करेंसी क्या होगी बच्चों, डॉलर होगी। ब्रिटेन की जो पाउंड है, कनाडा की कैनेडियन डॉलर है, सिंगापुर की सिंगापुर डॉलर है। ये छोटे इनके कुछ जो है पिक्चर्स हैं अकॉर्डिंग टू their country. और अगर मैं आपसे पूछूं पाकिस्तान की करेंसी क्या है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि पाकिस्तान की करेंसी क्या है, श्रीलंका की करेंसी क्या है, नेपाल की करेंसी क्या है। ठीक है, चलिए ओके। अब शुरुआत चाइना की जैसे बात करो, चाइना की कौन सी होगी, चाइनीज योन हो गई, जापान की जापानीज येन हो गई, ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलियन डॉलर हो गई, श्रीलंका की श्रीलंकन रुपीज हो गई, मैंने आपको बता दिया। चलिए अब पहला क्वेश्चन जो शुरुआत होता है आपका वो अब होता है, इसलिए बड़े ध्यान से इसको सुनिएगा। इसके बाद हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर भी करेंगे नेक्स्ट जो सेशन होगा हमारा। तो आज शुरुआत करते हैं हम आपके बार्टर सिस्टम के साथ। चलिए ध्यान से समझना बिल्कुल बार्टर सिस्टम को। ओके, अ, मेरे पास ये गिलास है जिसमें पानी है, ये स्टील का गिलास है। और बार्टर सिस्टम को समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। बार्टर सिस्टम, मुद्रा विनिमय जिसे कहते हैं, ये पुराने टाइम में इस्तेमाल होता था। उस वक्त क्या होता था कि लोग जो थे वो सामान के बदले क्या खरीदते थे, सामान खरीदते थे। तो सामान के बदले सामान खरीदना, एक्सचेंज ऑफ गुड्स, एक दूसरे की चीजों के साथ एक्सचेंज करना क्या कहलाता था आपका, बार्टर सिस्टम कहलाता था। फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्टील का गिलास बनाने वाला हूं और ये एक दूसरा है जो क्या करता है, वो पेन्स बनाता है। अब पुराने टाइम में क्या होता था कि जिसको पेन चाहिए वो इस जो स्टील का गिलास बनाने वाला है वो इस पेन के वाले के पास जाता था और इससे पेन ले लेता और बदले में इसे क्या देता, स्टील का गिलास दे दिया करता था। तो कहने का मतलब है कि जो चीजों का एक्सचेंज होता था, आप लोग देख सकते हैं एक्सचेंज ऑफ गुड्स, जी हाँ, एक्सचेंज ऑफ गुड्स in ancient time. पुराने टाइम में जो चीजों का क्या होता था, एक्सचेंज होता था, वो क्या कहलाता था, बार्टर सिस्टम कहलाता था। क्राइम में बात करें तो हाथ के बदले हाथ, सुना होगा आप लोगों ने, सऊदी अरब का कानून है, लिव कीजिए। तो ये है आपका बार्टर सिस्टम। तो बार्टर सिस्टम में लोग सामान का आपस में क्या करते थे, एक्सचेंज करते थे। इसकी डिटेल क्वेश्चंस है वो मैं आपको लेके आऊंगा नेक्स्ट सेशन में, तब आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा इस चीज का ये। चलो, लेकिन अब ये जो बार्टर सिस्टम था, डेफिनेशन आपने सीख ली, क्वेश्चन बनेगा आपका what was barter system and what were its limitation, इसकी लिमिटेशन क्या थी। तो सुनिएगा, पहला lack of double coincidence of wants. तो मैं पहले आपको डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की डेफिनेशन है वो मैं क्लियर कर देता हूं। अगर हम उसको कहें तो क्या होता है कि when both buyer and seller ready to exchange goods, जब बेचने वाला और खरीदने वाला अपना सामान बदलने के लिए राजी हो जाते हैं, वो क्या कहलाता है आपका, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स कहलाता है, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग कहलाता है। मैं कोई फिर एक एग्जांपल देना चाहूंगा कि मेरे पास गिलास है और मुझे खरीदना है एक पेन, तो मुझे एक ऐसा आदमी जो है वो सर्च करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा जिसे गिलास की जरूरत हो और जो अपना पेन क्या करना चाहता हो, बेचना चाहता हो। मैं इसके पास गया कि भाई साहब मुझे क्या दीजिए, पेन दीजिए, बदले में एक गिलास ले लीजिए। अगर उसे जरूरत है तो वो क्या कर देगा, इसको ले लेगा और हमारा जो एक्सचेंज है वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो जब एक्सचेंज कंप्लीट हो जाता है बायर और सेलर का, तो वो क्या कहलाता है आपका, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स कहलाता है। लेकिन बार्टर सिस्टम में ये जो थी काफी बड़ी दिक्कत थी, मीन्स कि एक जो आदमी है वो ढूंढना बड़ा मुश्किल होता था, तो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स जो है वो बार्टर सिस्टम में नहीं हो पाता था। Difficulty of storing value. Second thing है कि मुझे, मैं एक पेन बनाने वाला हूं और मुझे ये माइक खरीदना है सनाइजर का, तो ऑब्वियसली इस पेन की वैल्यू इतनी नहीं है जितनी की है। फॉर एग्जाम्पल एक लोहार है, वो लोहा बेचता है, और एक सुनार है जो सोना बेचता है, तो दोनों अगर आपस में एक्सचेंज करेंगे तो चीजों की वैल्यू सेट करना जो बहुत ज्यादा क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद पेमेंट का जो मोड था वो बड़ा ज्यादा डिफिकल्ट हुआ करता था, और कुछ चीजें ऐसी होती थी जो इंडिविजिबल होती, उनको आपको डिवाइड नहीं कर सकते थे। फॉर एग्जाम्पल आपको घर बेचना है, इतना बड़ा घर बेचना, तो उसका थोड़ा सा हिस्सा तो आप नहीं दे सकते ना। तो ये जो चार जो लिमिटेशन थी वो किसकी थी, बार्टर सिस्टम की थी। उसके बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे आपको पता है कि मनी का जो है इन्वेंशन हो गया। उसके बाद कौन आई, हमारी मनी आई, और मनी ने क्या किया, इस बार्टर सिस्टम को कंप्लीटली क्या कर दिया, एलिमिनेट कर दिया। क्योंकि अब हम लोगों को जरूरत नहीं है कि चीज के बदले हम लोग चीज दें, हम लोग बस क्या करेंगे, पैसा देंगे और पैसे के बदले जो हमें चाहिए वो हम क्या कर लेंगे, ले लेंगे ये। सो मनी की डेफिनेशन मैंने शुरू में बात की थी आपसे, ये यहाँ पे डेफिनेशन है आपकी कि anything that is used as a medium of exchange, store of value and standard of deferred payment is called money. कि चीजों को एक्सचेंज करने के लिए, वैल्यू देने के लिए हम जिसका इस्तेमाल करते हैं वो क्या कहलाती है, वो मनी कहलाती है। सो, मनी के फंक्शंस नंबर वन आपको पता है, it is used as medium of exchange. पैसा दो, जो दिल करे वो लो। उसके बाद स्टोर ऑफ वैल्यू है, आप मनी को इजीली क्या कर सकते हो, स्टोर करोगे, स्टोर करोगे तो उसकी वैल्यू जो है मनी की बढ़ेगी ना कि घटेगी। और उसके बाद मनी जो है हम लोग as a payment, future payment के लिए भी मनी का क्या कर सकते हैं इस्तेमाल। डिफर्ड पेमेंट से पूछूं तो इसका मतलब है फ्यूचर पेमेंट, कि आज मैं एज अ डॉक्टर आपको ट्रीट कर रहा हूं, लेकिन आप कहते हो कि हम पैसा जो है इन फ्यूचर देंगे, तो फ्यूचर में भी क्या होगा, वो पेमेंट मुझे मिल सकती है in the form of money, that is deferred payment कहलाएगी आपकी। सो, पुराने टाइम में जो करेंसी थी वो कुछ ऐसी होती थी। देखो आपको पता होगा जो मेटल्स था लोग उसका इस्तेमाल किया करते थे, किसका, मेटल्स का, ठीक है, पत्थरों का इस्तेमाल किया करते थे, जानवरों की खाल, जानवरों से बनी हुई चीजें इस्तेमाल किया करते थे। और जैसे हीरे मोती रतन पन्ने आपने सुने हैं, ये सब ओल्ड फॉर्म ऑफ करेंसी थी, जब करेंसी की क्या होती है, शुरुआत होती है, ठीक है। चलिए उसके बाद मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी आपको मैं पहले ही बता चुका हूं। मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी की बात करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, ये कॉइन्स होंगे और क्या होगा हमारे पास, पेपर नोट्स होंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका, व्हाट इज डिमांड डिपॉजिट, की डिमांड डिपॉजिट आप किसे कहेंगे, व्हाट इज डिमांड डिपॉजिट। जो आपको यहाँ पे बोर्ड पे दिख रहा है वो क्या है बता सकते हैं? जो बोर्ड पे आपको दिखाई दे रहा है वो क्या है? जी हाँ, ये एक चेक है। तो आपका क्वेश्चन बनता है डिमांड डिपॉजिट किसे कहते हैं, व्हाट आर डिमांड डिपॉजिट। क्या होता है कि हम पूरे महीने जो है वो कमाई करते हैं, पूरे महीने हम लोग कमाते हैं और पूरा महीने कमाने के बाद लास्ट में जो सैलरी मिलती है हम लोगों को, हम उसका पूरा यूज करते हैं, दूध वाले को देना है, जिसको भी देना है उसका सारा हिसाब किया। उसके बाद जो पैसा बच गया हमारे पास वो हम क्या करते हैं, बैंक में क्या करते हैं, डिपॉजिट कराते हैं। तो यहाँ पे डिमांड डिपॉजिट की डेफिनेशन क्या बनेगी, the money which we deposit in the bank, वो पैसा जो हम लोग बैंक में डिपॉजिट करते हैं वो क्या कहलाता है, डिमांड डिपॉजिट कहलाता है। क्योंकि जब भी आपको जरूरत पड़े, जब भी आपकी डिमांड हो, आप वो पैसा क्या कर सकते हो, वहां से बैंक से ले सकते हो on demand. That is why it is known as demand deposit. चलिए उसके बाद आता है बैंक। बैंक का मैं पूछूं कि मुझे बताइए कि बैंक क्या होता है, तो आप क्या कहेंगे कि व्हाट इज बैंक। बैंक एक वो प्लेस है जो हमारे पैसे को क्या करता है, जमा करता है। लोगों के पास जो सरप्लस मनी होती है उस सरप्लस मनी को लोग क्या कर देते हैं, बैंक में जाके क्या कर देते हैं, डिपॉजिट कर देते हैं। और जब वो बैंक में उसे डिपॉजिट कर देते हैं, उसके बाद बैंक जो है उस पैसे का क्या इस्तेमाल करता है। अब आप लोग सोचेंगे कि सर मैंने तो हजार रुपए जमा कराए थे लेकिन बैंक ने मुझे ग्यारह सौ रुपए दिए, कैसे, हाउ? बैंक क्या करता है, आपके उस हजार रुपए को लोन एक्टिविटी में जो क्या करेगा वो इस्तेमाल करेगा। मींस बैंक इस पैसे का इस्तेमाल करता है लोगों को लोन देने के लिए, और ये जो लोन है इस लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट होती है वो क्या होती है, ज्यादा होती है। अब मैं पूछूं आपसे बैंक की अगर क्या है कमाई क्या है, कि बैंक कैसे कमाई करता है, तो आप क्या कहोगे? देखो लोगों के पास जो होती है वो क्या होती है, सरप्लस मनी होती है। सरप्लस मनी मतलब एक्स्ट्रा मनी। लोग इसे क्या करते हैं, डिपॉजिट कर देते हैं। डिपॉजिट कहाँ करते हैं वो इसे बैंक में डिपॉजिट करते हैं। बैंक इन लोगों को क्या देता है, उस पे इंटरेस्ट मतलब ब्याज देता है उसे। और ब्याज मिलने के बाद क्या हुआ, बैंक जो क्या करता है, इस जो मनी है इसे क्या कर देता है, लोन एक्टिविटीज में क्या करता है, यूज करता है। तो सपोज करो जो आपने सौ रुपए जमा कराए, बैंक ने आपको कितने रुपए दिए, एक सौ पांच रुपए दिए, मतलब पांच रुपए आपको एक्स्ट्रा दिए। और जिस बंदे को लोन दिया इसने सौ रुपए का, वो उससे एक सौ बीस रुपए लेगा। तो इसमें से पांच रुपए तो आपको दे देगा, पंद्रह रुपए जो रखेगा वो बैंक की क्या होगी, कमाई होगी। That is the earning of the bank. ऐसे बैंक क्या करता है, अपनी कमाई करता है। सो Credit किसे कहेंगे? Credit का वर्ड आप लोग उसको, उसने Credit ले लिया, ये ऐसा नहीं। Credit <coughs> Economics की लैंग्वेज में एक डिफरेंट थिंग है। Credit refers to an agreement in which the lender supplies the borrower with money, goods or services in return for the promise of future payment. Means कि दो बंदों के बीच का एग्रीमेंट है जिसमें एक आदमी क्या करता है, किसी आदमी से पैसा लेता है या सर्विसेज लेता है एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए, और उसकी पेमेंट जो वो क्या की जाती है, हमेशा फ्यूचर के अंदर की जाती है। That is known as credit कहते हैं उसको ये। सो, अब अगर उधार लोगे आप किसी से, अगर आप किसी से क्या लोगे, उधार लोगे, तो उसकी शर्त क्या, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है what are the terms of credit, what are terms of credit, के उधार की क्या क्या शर्तें हैं। ऑब्वियसली कॉमन सेंस की बात, हम किसी से उधार लेंगे, सबसे पहले आता है कोलेट्रॉल। जैसे इस वर्ड से याद रखना, सिक्योरिटीज बच्चे को गारंटी वर्ड ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। आप किसी से उधार लोगे तो कहेगा भाई क्या गारंटी है कि तू वापस देगा। सो एज ए कोलेट्रॉल वो क्या यूज कर सकता है, अपने घर में खड़ी कार इस्तेमाल कर सकता है, घर में खड़ी भैंस इस्तेमाल कर सकता है, मकान की रजिस्ट्री इस्तेमाल कर सकता है, जमीन इस्तेमाल कर सकता है, कुछ भी कि if he fails to repay the loan, अगर वो लोन नहीं दे पाएगा उस केस में वो जो बंदा है जिसने उधार दिया है, तो जो कोलेट्रॉल उसने रखा था उस कोलेट्रॉल का इस्तेमाल करते हुए क्या कर सकता है, उसको क्या कर सकता है, पेमेंट को अपनी कंप्लीट कर सकता है। नेक्स्ट, डॉक्यूमेंटेशन, कहाँ रहते हो, आधार कार्ड क्या है, पैन कार्ड है, टर्म्स ऑफ द लोन, इसे टेन्योर या टाइम पीरियड भी कह सकते हो। हाँ भाई उधार ले रहे हो लेकिन कितने टाइम के लिए ले रहे हो, ये चीज भी क्या हो जाती है, बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। उसके बाद मोड ऑफ रीपेमेंट, वापिस कैसे करोगे, काम करके वापिस दोगे, चेक में वापस दोगे, पैसे में वापस दोगे, कोई सामान दोगे, तो मोड ऑफ रीपेमेंट कहलाएगा। उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट जो सबसे ज्यादा क्या है जरूरी है कि आपने मुझे पैसे दिए हैं तो आप जो इंटरेस्ट रेट क्या लगाओगे। मान लो आप मुझे सौ रुपए देते हो तो बदले में किस परसेंट पे जो है मुझे पैसे वापस देने पड़ेंगे, दो पे, तीन पे, पांच पे या दस पे। तो ये बन जाती है हमारी टर्म्स ऑफ क्रेडिट। सो अब बात करते हैं उधार की। किसकी? उधार की। अब मुझे ये आप लोगों से जानना है कि उधार जरूरी है या नहीं है। जी हाँ, उधार बहुत ज्यादा जरूरी है कि लोग कई बार ऐसा होता है कि वो अपनी नीड्स को पूरा नहीं कर पाते just because of lack of the money, कि उनके पास क्या नहीं है, पैसे नहीं है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं कि कहीं ना कहीं मजबूर हो जाते हैं। लेकिन अगर उनके पास टाइम पे पैसा आ जाता है तो उस पैसे का वो बहुत इजीली इस्तेमाल करके, अच्छा सा इस्तेमाल करके क्या कर सकते हैं, अपने काम को शुरू कर सकते हैं। सो फार्मर्स जो होते हैं उन्हें एक क्वेश्चन आता है कि जो रूरल एरियाज में क्रेडिट की रिक्वायरमेंट फार्मर्स को कहाँ होती है, तो आप कहोगे फार्मर को जो पहली जरूरत होती है वो सीड्स, फर्टिलाइजर या जितने भी इक्विपमेंट्स उसके यूज होने वाले हैं उनके लिए क्या जरूरत होती है, उसको क्रेडिट की जरूरत होती है। उसके बाद तीन या चार महीने का पीरियड होता है बेटा जब फार्मर को क्या होती है, इन चीजों की जरूरत होती है। मींस आज फसल उगानी है उसे, तो उगाते वक्त उसे क्या चाहिए, ये सब चीजें चाहिए होती हैं, जरूरी होती हैं। और जैसे ही उसकी फसल बन जाती है, फसल को तैयार करके वो उस लोन को क्या कर देता है, रीपे कर देता है, वापस दे देता है ये। सो क्रॉप लोन जो है फार्मर जो है क्या करते हैं, यूजुअली लिया करते हैं, ठीक है। उसके बाद अब जो उधार है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा सोर्स ऑफ क्रेडिट। क्या बनेगा आपका? सोर्स ऑफ क्रेडिट। कि जो उधार है वो देता कौन है, वो उधार जो है वो देता कौन है। तो हमारे इंडिया में there are two sources of credit, credit मतलब साख के दो स्रोत हमारे भारत में है। सबसे पहला आता है formal source of credit. Paper में क्वेश्चन आएगा, what do you understand by formal source of credit. तो फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट में क्या आएंगे आपका, जितने भी बैंक्स जो हैं वो किसमें आते हैं, आपके फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट में आते हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है इसके अंदर आती है आपकी, छोटे मोटे बैंक्स जो होते हैं वो इसके अंदर आते हैं आपके, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंडर में ये सारे क्या करते हैं, काम करते हैं। इस बात को खास ध्यान रख लेना क्योंकि फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट जो है वो टोटली टोटली जो किसके है, हमारी जो गवर्नमेंट है, हमारी गवर्नमेंट के अंडर में क्या करता है, काम करता है, ठीक है। आरबीआई उसको क्या रखता है, सुपरवाइज रखता है। और ये क्या करते हैं, इनकी जो इंटरेस्ट रेट होती है वो बिल्कुल क्या होती है, लो होती है, और वे कुछ स्पेसिफिक रूल को फॉलो करके क्या करते हैं, लोन देते हैं। तो सेकंड सोर्स जो आता है वो कौन सा आता है आपका, इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट जो है आपका, वो सेकंड जो है हमारा सोर्स ऑफ क्रेडिट आ जाता है ये। सो इसमें क्या होगा, कि आपके मनी लेंडर्स हो गए, गांव के ट्रेडर्स हो गए, एम्प्लॉयज हो गए, रिलेटिव हो गए, फ्रेंड्स हो गए, इनसे हम जो उधार लेते हैं वो इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट के अंदर जो है आपका आ जाता है। बस इनको सुपरवाइज करने वाला, इनको ध्यान रखने वाला, जैसे RBI formal source of credit को क्या करता है, सुपरवाइज करता है, लेकिन इनको सुपरवाइज करने वाला कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता। और इनकी इंटरेस्ट रेट जो क्या होती है, हाई होती है, वापस नहीं दोगे तो लड़ाई होती है। तो और ये कोई भी स्पेसिफिक रूल को क्या नहीं करते, फॉलो नहीं करते। पीछे वाले इसको मिला के आपका एक क्वेश्चन बनता है और जो बहुत ज्यादा क्या है, श्योरिटी आपके एग्जाम में आने के लिए। एक मैंने वर्ड यूज किया था कोलेट्रल, यहाँ पे मैं आपको अच्छी सी डेफिनेशन मैं दे चुका हूं पहले, लेकिन फिर भी बता देता हूं कि in addition to the interest, interest rate के अलावा जो देने वाला है पैसा वो कोलेट्रल की डिमांड कर सकता है। Collateral is an asset that the borrower owns. Collateral एक वो चीज है जो उधार लेने वाले के पास होती है, जैसे लैंड हो सकती है, बिल्डिंग हो सकती है, व्हीकल हो सकता है, जानवर हो सकते हैं, उसका बैंक में जमा कुछ पैसा हो सकता है, और वो इसे एज ए गारंटी क्या करेगा, यूज करेगा जब तक कि उसका लोन क्या नहीं कर दिया जाता, रीपे नहीं कर दिया जाता। अब आप सोच रहे हो कि सर आपने कोलेट्रल को पहले बताया था लेकिन यहाँ पे क्यों आया, ताकि आपकी रिवीजन भी जो है वो साथ ही साथ क्या हो जाए, क्रिएट हो जाए। कुछ इस तरीके से जो स्लाइड्स है वो हमने तैयार की हैं। ये मैंने आपको बताया अगर रीपे को फेल हुआ तो उस कोलेट्रल को क्या कर सकता है वो, जिसे मतलब बोलते हैं ना, जब्त कर लेगा वो और अपने पास रख लेगा भाई। ठीक है, चलिए ज्यादा कुछ नहीं इस चैप्टर में। ये बड़ा मोस्ट क्वेश्चन है आपका, मैं इसको थोड़ा सिंपल लैंग्वेज बताता हूं कि जो उधार है, क्रेडिट जो है वो बून भी है, बून का मतलब वरदान, और वो एक क्रश भी बन सकता है, एक अभिशाप भी बन सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन है डेप्ट ट्रैप। डेप्ट ट्रैप से क्या समझते हो? जिसे हम लोग हिंदी में बात करें तो हम इसको कहेंगे कर्ज जाल, कर्जे का जाल। सपोज करो एक किसान है, उस किसान ने क्या लिया, जैसे ही फसल उगाने की उसको जरूरत थी उसने लोन लिया, लोन इस उम्मीद से लिया कि उसकी फसल बड़ी शानदार होगी और उस पैसे को वो वापस कर देगा, पर खुदा ना खास्ता कुछ ऐसा होता है कि उसकी जो फसल है वो तबाह हो जाती है। उस केस में वो लोन को रिपे नहीं कर पाएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ती जाएगी, दोबारा से उसे फसल बोनी होगी और दोबारा से उसे लोन जो है लेना पड़ेगा, और इस तरीके से अगली बार बेचारा कर्जा चुकाएगा या अपना घर चलाएगा, और वो एक डेप्ट ट्रैप में, कर्ज के जाल में क्या हो जाता है, वो फंस जाता है। कि वो सर्कमस्टेंसेस जिसमें एक बंदा लोन रीपे नहीं कर सकता तो वो डेप्ट ट्रैप कहलाता है। अब वरदान भी हो सकता है, किसान ने पैसा लिया, पैसा लेने के बाद फसल बोई, फसल बहुत अच्छी हुई, पैसा दे दिया वापस, उसे टाइम पे लोन मिला, तो उसके लिए क्या साबित हुआ, एक वरदान जो है ये साबित हुआ। मैं आपको बता दूं हमारे ये एक नंबर के क्वेश्चन आपके कि गांवों के अंदर मनी लेंडर जो है वो थर्टी परसेंट दे रहे हैं, फॉर्मल सोर्सेज जो है अदर इनफॉर्मल रिलेटिव वगैरह एटीन परसेंट देते हैं, और कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट कर रही है, और बैंक जो है वो फिफ्टी टू परसेंट के लगभग क्या कर रहे हैं, लोगों को लोन दे रहे हैं। बट ये बहुत कम है, क्योंकि कर्ज के जाल में मनी लेंडर्स के हाथों इसलिए फंसते हैं क्योंकि कोई ऑर्गेनाइजेशन उनको सुपरवाइज करने वाला नहीं है। इसलिए हमें जरूरत है कि फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट को क्या किया जाए, बहुत ज्यादा गांवों के अंदर बढ़ाया जाए। और अर्बन एरिया की अगर मैं बात करूं तो अर्बन एरिया के अंदर आप लोग देख लीजिए, गरीब लोग जो हैं, जो थोड़े से पुअर पीपल हैं, वो क्या करते हैं, 85% credit informal source से लेते हैं और 18% जो है बैंक से लेते हैं गांव शहरों के अंदर, क्योंकि शहरों के अंदर जल्दी से लोन नहीं मिलता। रिच जो है वो 90% लोन कहां से लेते हैं? बैंक से लेते हैं। सो फॉर्मल सोर्स जो है वो मोस्टली क्या करता है? रिच पीपल को बचाता है। अभी ये पीछे वाला जो क्वेश्चन हमारा तैयार हुआ था कि हमें फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट को बढ़ाने की जरूरत क्यों है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। ओके, नॉर्मल सा क्वेश्चन मैंने भी कहा कि जैसे बैंक जो है वो 90% लोन अमीर लोगों को दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं? अमीर लोगों को दे रहे हैं लोन। तो ये वजह क्या है? इसकी वजह जो ये रहेगी क्योंकि लोगों के जो गरीब लोग होते हैं उनके पास देने के लिए कोलेट्रोल नहीं होती। कोलेट्रोल समझ रहे हैं आप कि उनके पास देने के लिए पैसा, गारंटी देने के लिए कोई चीज नहीं होती, जिस वजह से उनको लोन फॉर्मल सोर्स से नहीं मिलता। और रूरल एरिया के अंदर तो बैंक जो है कई बार क्या कई क्या नहीं होते, अवेलेबल ही नहीं होते। अब बैंक अवेलेबल नहीं होंगे तो कॉमन सेंस की बात है कि जो पुअर लोग हैं उनको क्रेडिट देगा कौन? अगर बैंक अच्छे से अवेलेबल है तो उन्हें क्या मिल सकता है? लोन मिल सकता है। उसके बाद पुअर पीपल को क्रेडिट वर्दी नहीं मानते, उन्हें लगता है कि इससे कोई फायदा नहीं होने वाला। और पुअर और इग्नोरेंट पीपल जो होते हैं ना, उन्हें तो डॉक्यूमेंट और प्रोसीजर का ही नहीं पता कि बैंक से लोन जो है वो कैसे लिया जाएगा, इसलिए बेचारे जो है वो फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट से लोन नहीं ले पाते। तब हमारे भारत में एक नया जो है एक पैटर्न जो है वो आप लोग देखने को मिलेगा आपको, जो शुरू हुआ है, that is self help group. क्या? सेल्फ हेल्प ग्रुप बड़ा मोस्ट सा है ये, सुनिएगा ध्यान से, बहुत आसान सा भी है। अगर हम लोग बात करें सेल्फ हेल्प ग्रुप की, सो सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है कि जैसे हम 10 लोग इकट्ठे हो जाते हैं और हम लोग क्या करते हैं, चलो हर महीने 1000 रुपए क्या करेंगे, इकट्ठा करेंगे। एक आदमी का तो 1000 गया, लेकिन 10 ने मिलकर 10,000 कर लिए। वक्त के साथ साथ उस पूरी टीम के पास एक अच्छा पैसा इकट्ठा हो जाता है और वो टीम उस पैसे का एक दूसरे की नीड्स को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करती है, उसे बाहर कहीं नहीं जाना पड़ेगा और उनकी क्रेडिट की जो रेट है वो भी क्या होगी, कम होगी। चलिए, सो मैंने आपको बता दिया है 15 से या 20 जो है इसके अंदर मेंबर हो सकते हैं। मोस्टली वीमेन होती है इसके अंदर, हर कोई थोड़ा सा पैसा कंट्रीब्यूट करता है। बाकी जो मैंने आपको बता दी थी कि इनकी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो क्या होगी, कम होगी, आपस में एक दूसरे की नीड को पूरा करेंगे। 2-3 साल बाद इवन बैंक से भी लोन ले सकते हैं ये, क्योंकि इनके खाते में इतने पैसे होते हैं कि बैंक एज ए कोलेट्रोल उस डिमांड डिपॉजिट को क्या कर सकता है, यूज कर सकता है। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो इंपॉर्टेंस है वो क्या रहेगी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप की इंपॉर्टेंस क्या है। Very good, low rate of interest पे, जितने भी लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे क्या मिल सकता है, इसके मेंबर्स को लोन मिल जाता है और इनको एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है, अच्छे से डिस्कस कर सकते हैं कई सोशल इशू के ऊपर, हेल्थ पे, न्यूट्रिशन पे, डोमेस्टिक वायलेंस पे एटसेट्रा। मीन्स ये हमारे देश के लिए काफी अच्छा है। So that was all about this chapter. बस इस चैप्टर में इतना ही था। आपके मेन जो क्वेश्चन बनेंगे, फॉर्मल सोर्स और इनफॉर्मल सोर्स क्रेडिट क्या है, बार्टर सिस्टम क्या है, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स क्या है। पर एक बार हम इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है वो हमारे नेक्स्ट सेशन में करेंगे, जिससे आप लोगों को ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट अच्छे से क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। सो बस समझिए, क्योंकि कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आपको एसएसटी में रट्टाफिकेशन की जरूरत नहीं है। सो, अगर मेरी टीचिंग आपको पसंद आई हो, हमारा चैनल आपको पसंद आया हो, तो इस चैनल को प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि हम लोगों को एनकरेजमेंट मिले और आप लोगों के लिए हम लोग जो है वो करते रहे। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।